अब हम देखते हैं सड़क मार्ग की ये बात हो गई कि सड़क जो है वो कैसे बनती है और कितने टाइप की होती है। अब हम देखते हैं कि महत्व क्या है कि हम आ, सड़क मार्ग का उपयोग क्यों अधिक मात्रा में या अधिक अधिकाधिक उपयोग इसका क्यों किया जाता है। हम देखिए, पहले तो हम बात कर लेते हैं, आप देश के किसी भी कोने पे चले जाएँ, है ना, तो सड़क मार्ग हमको सड़कों का जाल जो है वो बिछा हुआ दिखता है। चाहे प्रकार अलग रहेंगे, कच्ची सड़कें होंगी या कहीं पर पक्की सड़कें, वो डिपेंड करता है। बट हमको हर कोने कोने तक, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र में हो, किसी दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र में हो या रेगिस्तानी क्षेत्र में हो, हर जगह हमको सड़कें जो हैं वो सड़कों का जाल जो है वो बिछा हुआ मिलेगा। दूसरा हम देखते हैं कि आ, आ, कोई भी वस्तु या पदार्थ जिसको हम परिवहन करके ले जा रहे हैं सड़क मार्ग के द्वारा, तो सबसे अधिक जो है वो इसकी सुविधाजनक बात ये होती है कि ये लोगों के घर तक उसे हम पहुँचा सकते हैं। जैसे कि आप वायुयान या वायु मार्ग से, एरोप्लेन से आप उसको लेकर जाते हैं या फिर रेल मार्ग के द्वारा लेकर जाएँगे तो आपको वो एयरपोर्ट या फिर रेलवे स्टेशन तक ही ड्रॉप करेगा, वहीं तक पहुंचेगा। फिर आपके घर तक तो रेल मार्ग नहीं जाएगा, रेल चलकर नहीं जाएगी या एरोप्लेन तो नहीं उतरेगा। लेकिन सड़क सड़क मार्ग की खास बात ये होती है कि कोई भी जो सामान है या माल या पदार्थ की हम बात करते हैं तो वो पर्टिकुलर उस व्यक्ति के घर तक पहुंचाया जा सकता है। फिर हम देखते हैं कि चूँकि वो आ, कम दूरी पे लेके जाया जा रहा है है ना, और सड़कों के माध्यम से उस घर तक पहुंचाया जा रहा है, इसलिए वो ले जाया जाने वाला जो माल है वो भी इसके माध्यम से सुरक्षित रहता है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि सड़क मार्ग का उपयोग भी हम अपने आवश्यकता के अनुसार व्यक्तिगत रूप में कर सकते हैं, लेकिन रेल और एरोप्लेन का उपयोग तो आप व्यक्तिगत रूप में नहीं कर सकते। सड़क मार्ग से आप जाएँगे तो अगर आपको आवश्यकता है तो आप एक ट्रक बुक करके ले जा सकते हैं, बस बुक करके ले जा सकते हैं, है ना। लेकिन आप एरोप्लेन या रेल को तो <laughs> बुक नहीं कर सकते, इसका खर्च आप वहन नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए ये उपयोग के अनुसार, अपनी आवश्यकता के अनुसार व्यक्तिगत तौर पर या व्यक्तिगत रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। फिर हम देखते हैं कि ये कम दूरी की आ, कम दूरी के लिए मतलब अगर आपको कम समय या कम दूरी में ट्रैवल करना है तो इसके लिए एक एकदम सस्ता और सुगम साधन होता है हमारा सड़क मार्ग। किसी भी राष्ट्र की सुरक्षा और प्रशासन की व्यवस्था के लिए बहुत आवश्यक होता है। अभी हमने बात की थी कि भी किसी भी शासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए वहाँ के राष्ट्रीय क्षेत्र या राजधानी क्षेत्र से जो है उसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी तरह होनी चाहिए शासन को अच्छी तरह चलाने के लिए। फिर हम बात करते हैं किसी भी प्रकार की और आर्थिक या औद्योगिक प्रगति की बात जो है वो हम सड़क मार्ग के विकास के बिना नहीं कर सकते। इसके साथ ही साथ जो कृषि जो उपकरण है या कृषि जो पदार्थ उत्पादन है, कृषि उत्पादन जो है, उन सबको हम सड़क मार्ग के द्वारा आसानी से व्यापारिक केंद्र तक पहुँचा सकते हैं। साथ ही हम देखते हैं कि कोई भी ग्रामीण क्षेत्र का जो उत्पादन है, आपके कोई नगर है, राजधानी क्षेत्र है, महानगर है, उसके आसपास जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पर से ही हम देखते हैं कि अधिकतर जो क्या बोलते हैं, सब्जी का उत्पादन है या जो दूध के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो आसपास के ग्रामीण क्षेत्र से ही शहरों या नगरों तक लाए जाते हैं। तो इनका भी जो परिवहन है वो सड़क मार्ग के माध्यम से बहुत आसानी से और सुचारू रूप से जल्दी से हो जाता है। आप सुबह सब्जी लेने जाते होंगे या दूध लेने जाते हैं तो हम ये अक्सर सुनते हैं कि वो आसपास के किसी गाँव से वो सब्जी जब वहाँ की बाड़ी में लगाई जा रही है और वो सब्जी, ताज़ी सब्जियाँ आपको वहाँ पर बाज़ार में उपलब्ध हो पाती हैं, या दूध, दही, पनीर इस टाइप के जो आइटम है वो आपको शहरों या नगरों में उपलब्ध हो पाते हैं। किसके माध्यम से? सड़क मार्ग के द्वारा। अब हम देखते हैं आ, कि हम बात तो कर ही नहीं सकते राष्ट्र की सुरक्षा की, है ना, आ, या प्रशासन की, या हमने भी बात की कि व्यापारिक मंडियों तक ग्रामीण क्षेत्रों का जो सामान है वो उन मंडियों तक सड़क मार्ग के ही द्वारा जो है वो पहुंचाया जाता है। हम श्रम को भी आसानी से, जैसे हम देखते हैं कि शहरों पे एक चावड़ी होती है, वहाँ पर आपको आसपास के क्षेत्र से जो लेबर आए हुए होते हैं, आप अपनी ज़रूरत के अनुसार उन श्रमिकों को या लेबर को ले जा सकते हैं अपने साथ। तो श्रम की भी उपलब्धता इनके माध्यम से अच्छी तरह से हो पाती है। अब हम देखते हैं, आ, ये तो हो गया कुछ लाभ।
अब क्या हानियाँ होती हैं, क्या नुकसान क्या है सड़क मार्गों से, है ना? तो हम देखते हैं कि सबसे पहला तो जब बारिश का समय होता है तो बारिश के समय पे आप अक्सर नगरों में ये देखेंगे, शहरी क्षेत्रों में देखेंगे, क्योंकि वहाँ पर डामर की सड़कें होती हैं, कंक्रीट की सड़कें होती हैं, तो उनमें जल भराव की जो स्थिति है वो अधिकतर हमको देखने को मिलती है, क्योंकि वहाँ पर से सीपेज नीचे की तरफ नहीं हो पाता। और हम ग्रामीण क्षेत्र में देखेंगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा डामर या कंक्रीट की सड़कें जो हैं वो नहीं मिलती, आ, मिट्टी या कंकड़ पत्थर के जो हैं वो सड़कें होती हैं वहाँ पर, तो बारिश का जो पानी है वो अंदर ही अंदर सोख लिया जाता है। तो जल भराव की अक्सर ये स्थिति देखने को मिलती है, जिससे हमको परिवहन में आ, में असुविधा होती है, है ना। सड़कें जो हैं वो बंद कर दी जाती हैं, है ना, रेल लाइनें भी जो हैं, रेल मार्ग भी जो है वो बंद कर दी जाती है। लेकिन अभी हम सड़क मार्ग की बात कर रहे हैं तो सड़क मार्ग में बारिश के मौसम में जल भराव से हमको बहुत ज़्यादा असुविधा देखने को मिलती है। अब हम ये देखेंगे जिन स्थानों पर सड़कों का जो निर्माण है, है ना, वो अच्छी क्वालिटी का नहीं किया गया है, तो हम आए दिन ये देखते हैं कि भाई साल भर भी नहीं हुआ है उन सड़कों को, सड़कों का निर्माण किए और वो सड़कें जो है वो उखड़ने लगती हैं। तो सड़कें जब ख़राब होंगी तो अपने साथ आप जो पदार्थ लेकर जा रहे हैं, माल लेकर जा रहे हैं, वस्तुएँ लेकर जा रहे हैं, हाँ, जो ख़राब सड़कों हो, ख़राब सड़कों के होने के कारण उनके पदार्थों के ख़राब होने की स्थिति भी कई बार बन जाती है। फिर हम देखते हैं कि सड़कों पर बहुत ज़्यादा आप आ, किसी सिग्नल में, किसी भी शहर के नगर के सिग्नल में आप खड़े हो जाएं तो आप देखेंगे कि एक लंबी कतार गाड़ियों की लगी होती है। तो हम आ, दिन ब दिन देखते जा रहे हैं कि गाड़ियों का जो ट्रैफिक है वो शहरों पे बहुत ज़्यादा उसका प्रेशर, दबाव जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो इनकी संख्या लगातार बढ़ने से या इनके दबाव बढ़ने से हमको आए दिन दुर्घटनाएं जो हैं या इनके समाचार सुनने को मिलते हैं, क्योंकि गाड़ियों की संख्या बहुत अधिक हो गई है, ट्रैफिक बढ़ने से दुर्घटनाएं भी बढ़ने लगी हैं। तो ये कुछ है सड़क मार्ग की हानियाँ जो नुकसान भी पहुंचाती हैं, लेकिन हमें जो अगर हम सावधानी रखें या इनके निर्माण में हम एक क्वालिटी मेंटेन करें तो इससे भी हम बच सकते हैं। अब हमने बात की थी कि सड़क मार्ग भी को हमने दो भाग में विभाजित किया था। एक तो महामार्ग होता है जिसको हम नेशनल हाईवे बोलते हैं, और दूसरा जो है वो सीमावर्ती सड़कें होती हैं। तो कुछ प्रमुख जो है नेशनल हाईवे या महामार्गों के बारे में बात करने से पहले हम ये जान लेते हैं, ये अमेरिका में आपके नेशनल हाईवे को मोटरवेज के नाम से जाना जाता है, मतलब वहाँ पर नेशनल हाईवे नहीं मोटरवेज कहा जाता है। वहीं हम जर्मनी में इसको ऑटोबान के नाम से बुलाते हैं, किसे? नेशनल हाईवे हाईवे को। जर्मनी में ऑटोबान और आपके अमेरिका में मोटरवेज। अब इन सड़कों की जो फ्रीक्वेंसी है है ना, कितना, कितनी अधिक सड़कें हैं, ये तो हम देख रहे हैं कि पूरे विश्व में सड़क मार्गों का जाल बिछा हुआ है, लेकिन इसमें भी हम देखें तो हमने बात की थी कि जो विकसित विकसित देश हैं वहाँ पर सड़क मार्गों की जो क्वालिटी है है ना, और डेंसिटी भी ज़्यादा है विकासशील देशों की अपेक्षा। इसमें भी सबसे ज़्यादा हम यदि बात करें तो हमारे संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में हमको सबसे ज़्यादा सड़कें, सड़कों का जाल बिछा हुआ मिलता है, जो कि है लगभग पैंसठ लाख किलोमीटर। और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि पूरे विश्व के सड़कों के जाल की या लंबाई की जो आ, सबसे अधिक मात्रा है ना, लगभग एक तिहाई भाग जो है वो अकेले यूएसए या संयुक्त राज्य अमेरिका में ही हमको देखने को मिलता है। आइए अब हम बात करते हैं कि विश्व के प्रमुख महामार्ग या हाईवे कौन-कौन से हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं कुछ प्रमुख नेशनल हाईवेज़ की। प्रमुख रूप से यदि हम बात करेंगे तो चार जो है नेशनल हाईवेज़ हैं विश्व में देखने को मिलता है। आ, हमारे भारत में भी आ, बहुत सारी जो है राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। पहले हम बात करते हैं अमेरिका की, है ना। तो अमेरिका में हम देखते हैं पैन अमेरिका या पैन अमेरिकन महामार्ग या हाईवे जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये अभी निर्माणाधीन है, बहुत जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद ये विश्व की सबसे लंबी जो है सड़क होगी। ये पैन अमेरिकन महामार्ग जो है वो दो महाद्वीपों को मिलाती है। एक प्रकार से हम कहें तो उत्तरी अमेरिका से ये शुरू होती है और दक्षिणी मध्य अमेरिका होते हुए दक्षिणी अमेरिका के ब्राज़ील के ब्राज़ीलिया तक ये जाती है। तो आइए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैप में, ये आपके उत्तरी अमेरिका, मध्य अमेरिका और दक्षिण अमेरिका तीनों को ये जोड़ रही है। इसकी शुरुआत हो रही है हमारे उत्तरी अमेरिका में। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अलास्का है और अलास्का में यहाँ पर आपको फेयर बैंक्स जो है या फेयर बैंक्स दिख रहा है। यहाँ से ये फेयर बैंक्स शहर से शुरू होती है और उसके बाद फिर ये आ जाती है चिली में। मध्य अमेरिका के सारे जो शहर हैं उनको ये पार करती हुई चिली आ गई। चिली के ये सेंटियागो से होती हुई फिर अर्जेंटीना पहुंच रही है। अर्जेंटीना में हम देख रहे हैं अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स और उसके बाद फिर ये जाती है ब्राज़ील के ब्राज़ीलिया तक। यहाँ पर आपको जिन जिन देशों से, नगरों से ये होकर गुजरती है, ये यहाँ पर आपको नाम के साथ दिख रहे होंगे। लगभग प्रमुख पंद्रह देशों से ये होकर उनके मार्गों से, सड़क मार्गों से गुजरती है या उनको जोड़ती है। ये विश्व का सबसे लंबा सड़क मार्ग है, ये आपको याद रखना होगा। और साथ ही साथ ये जिन जिन स्थानों से होकर गुजरती है उनके नाम भी हमको बहुत अच्छी तरह से पता होनी चाहिए। अब इसके बाद हम देखते हैं दूसरा है आपका ट्रांस कनाडियन महामार्ग। ट्रांस कनाडियन महामार्ग का मतलब होता है ये कनाडा में ही है ये सड़क मार्ग जो है। ट्रांस का मतलब होता है पार, तो ट्रांस कनाडियन महामार्ग का मतलब है कि कनाडा के पूरे आर से पार तक इसकी स्थिति या एक छोर से दूसरे छोर तक ये कनाडा को ये सड़क जो है वो जोड़ रही है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कहाँ से शुरू हो रही है ये। कनाडा के आपके पूर्वी क्षेत्र में आप देख रहे हैं एकदम सिरे पर आपको दिख रहा है न्यू फाउंडलैंड और न्यू फाउंडलैंड के नीचे ही एक जगह है आपका सेंट जोन नगर। तो सेंट जोन्स नगर से ये पूर्व में शुरू होती है और कनाडा के पश्चिम तक आती है आपके ब्रिटिश कोलंबिया के वैंकूवर तक। तो हम देख पा रहे हैं न्यू फाउंडलैंड के सेंट जोन नगर पूर्व से लेकर पूरे पश्चिम तक ये आकर इसको पार कर रही है ब्रिटिश कोलंबिया के वैंकूवर तक। तो कनाडा को, को जो है पूरा ये आ, इस छोर से उस छोर तक पार कर रही है, इसलिए इसका नाम ही है ट्रांस कनाडियन महामार्ग। अब हम इस तीसरा जो है वो देखते हैं अलास्का महामार्ग। अलास्का महामार्ग जो है वो आपके यहाँ पर हम देख रहे हैं अलास्का, अलास्का में फेयर बैंक्स और फेयर बैंक्स के नीचे ही इसकी स्थिति है एंकोरेज। एंकोरेज से ये शुरू होती है और एंकोरेज से शुरू होकर ब्रिटिश कोलंबिया के एडमांटन, मतलब आपके अलास्का में ही ये शुरू होकर ब्रिटिश कोलंबिया मतलब जो कनाडा में है, ब्रिटिश कोलंबिया के एडमांटन शहर तक ये आती है जो महामार्ग है। तो इसको हम बोलते हैं अलास्का महामार्ग नाम है इसका। अब चौथा हम देखते हैं स्टुअर्ट महामार्ग। तो पहले हमने जो तीन देखा था, पैन अमेरिकन महामार्ग, ट्रांस कनाडियन महामार्ग और अलास्का महामार्ग, ये तीनों जो हैं वो आपके अमेरिका के थे। अब हम ये जो चौथा देख रहे हैं स्टुअर्ट महामार्ग, ये आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। ऑस्ट्रेलिया की हम बात करेंगे तो ये स्टुअर्ट महामार्ग जो है इसकी लंबाई लगभग 2834 किलोमीटर है और ये महामार्ग जो है वो ऑस्ट्रेलिया के उत्तर से लेकर उसके दक्षिणी सिरे तक फैला हुआ है। तो ये ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में बिरटुम से होता हुआ एलिस स्प्रिंग आता है और उसके बाद फिर वहाँ से एलिस स्प्रिंग से ये हमको ऊना दत्ता तक इसका जो है वो इस महामार्ग का विस्तार है। तो ये हो गए विश्व के प्रमुख सड़क मार्ग। अब हम देखेंगे कि आपका हमारे भारत में भी बहुत सारे हाईवेज़ हैं, है ना। उसको हम और डिटेल से भारत के परिवहन और संचार में पढ़ेंगे, लेकिन प्रमुख रूप से हम जान लेते हैं कि भारत का सबसे बड़ा हाईवे जो है वो एन एच सेवन है, जो वाराणसी से आपके कन्याकुमारी तक जाता है। और इसमें भी आपको ये ध्यान में रखना होगा कि वाराणसी से तो ये निकलती है, उसके बाद किन किन जगहों से, किन किन शहरों से होते हुए गुजर रही है, ये नाम आपको मालूम होने चाहिए। अब अब इसको कहा जाता है कि एन एच सेवन जो है वो सबसे लंबा महामार्ग नहीं है, एन एच फोर्टी फोर हो गया है, लेकिन वो ऐसे हो गया है कि उसमें इस एन एच सेवन में आपके वाराणसी से फिर से कश्मीर तक और छोटे-छोटे जो हाईवेज़ हैं उनको जोड़ दिया गया है। उसके साथ यदि हम कहेंगे तो एन एच फोर्टी फोर सबसे लंबा है, लेकिन यदि हम एकल महामार्ग की बात करेंगे तो एन एच सेवन ही जो है वो आपका सबसे लंबा महामार्ग है भारत में। तो इस परिवहन का जो हमने सड़क मार्ग वाला जो चैप्टर है या सड़क मार्ग वाला जो हमने पोर्शन देखा है, उसमें आपको ये जानना होगा कि हमने अभी बात की थी महामार्ग के नाम आपके अमेरिका में किस नाम से पुकारा जाता है, जर्मनी में क्या नाम है, और जो हमने प्रमुख महामार्ग देखे हैं उनकी लंबाई वो कहाँ से शुरू होते हैं, कहाँ पर जाकर ख़त्म हो रहे हैं, सबसे लंबा कौन सा है, है ना, और उन सभी महामार्गों की लंबाई क्या है। इसके साथ ही सड़कों का जो निर्माण है वो कैसे होता है। और इसके बाद हमको ये भी जानना होगा कि हमने बात की थी परिवहन की, तो परिवहन जाल क्या होता है। ये छोटे-छोटे जो टॉपिक हैं, ये छोटे-छोटे जो टर्म्स जो हैं, ये इनके बारे में आपको जानना आवश्यक है, क्योंकि ये परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है।